Hello everyone and very good afternoon, sorry good evening हो चुका है अब तो। Very good evening to everyone, how are you people? Good evening Swapnali, good evening Rani, good evening Thailesh, Pallavi, Leela, as usual Leela तो बहुत पहले ही आ जाती हैं। Very good evening to everyone and welcome to the live. Good evening Jaimini, good evening Shubhajit. तो एज यूजुअल ये तो हमारे रेगुलर स्टूडेंट्स हैं, uh, तो आप लोगों को तो पता ही है। Good, very good evening Vaidraj. तो आप लोगों को पता ही है हम क्या डिस्कस कर रहे हैं। कल हमने बहुत इंपॉर्टेंट एक Name Reaction भी डिस्कस करी थी, एक क्या सर दो name reactions डिस्कस करी थी, और उन दोनों ही name reactions में आ, कुछ ना कुछ सिमिलैरिटीज ढूँढने की कोशिश करी थी। याद होगा आपको हमने कल मित्सुनोबू और एप्पल रिएक्शन डिस्कस किया था। अगर कोई नया व्यूअर है भाई तो हमने एनजीपी रिएक्शन डिस्कस कर लिया है, हमने एडिशन एलिमिनेशन Mechanism डिस्कस किया है, हमने एलिमिनेशन एडिशन Mechanism डिस्कस किया है, और अब हम आ, कल एक Name Reaction डिस्कस करी थी, that is Mitsunobu. एक बारी आपको थोड़ा सा याद दिला दूं, और अगर आपने इस video को अभी तक नहीं देखा है तो ज़रूर देखिएगा मित्सुनोबू रिएक्शन। और साथ ही साथ यहाँ पे एक रिएक्शन डिस्कस करी थी, that is Appel reaction. कल हमने प्रॉमिस भी कर लिया था कि अब आज के बाद से कभी भी मित्सुनोबू का क्वेश्चन आएगा तो हम गलत नहीं करेंगे, और क्वेश्चन देखते ही सबसे पहले पहचान जाएंगे कि ये क्वेश्चन तो किसका है, मित्सुनोबू का है। पहचान क्या है सर? पहचान ये है कि जब भी मित्सुनोबू रिएक्शन करानी होगी हमें PPS3 के साथ क्या मिल रहा होगा, डेड मिल रहा होगा। ये बस जस्ट रिकैप करा रहा हूं फटाफट, ठीक है। ये क्या लिख दिया मैंने, डेड मिल रहा होगा, ओके सर। और अगर एप्पल रिएक्शन आ जाएगा सर तो PPS3 तो अपनी जगह ही रहने वाला है, लेकिन PPS3 के साथ मॉलिक्यूल क्या मिलेगा, CX4 का मॉलिक्यूल मिलेगा। तो इस तरीके से हम पहचान सकते हैं कि Name Reaction कौन सी मेरे से पूछी जा रही है, राइट। वेरी गुड इवनिंग जो लोग अभी जुड़े हैं, रिशु, आयुष, uh, चलिए आपस में गुड इवनिंग हो रही है, ठीक है। Himangi good evening, Malika good evening, Khatoon ji good evening, थोड़ा टफ नाम है आपका। Sir if two OH are present in Mitsunobu, the apple react with the OH group to, then apple reacts, then किस OH ग्रुप से अटैच करें? uh, अगर ऐसा है, वैसे ऐसा होना तो नहीं चाहिए, तो जो आपका लेस हिंडर्ड वाला है उसे करा दीजिएगा, क्योंकि SN2 reaction less hindered centre पे अच्छी होती है, ठीक है। uh, Khushi good evening, Pratibha good evening. Sir सब uh, धुंधला धुंधला दिख रहा है, अच्छा ऐसा है क्या? Is this fine? Resolution थोड़ी कम सी लग रही है क्या?
गुड इवनिंग, अंधेरा कायम रहे जैसा। <laughs> अच्छा, शायद मैं अभी स्लाइड चेंज करूंगा तो आपको बेटर दिखेगा। लाइट्स वगैरह तो सारी ही ऑन है जो रेगुलर रहती हैं। Good evening Prashant, good evening Supriya, Khushi. अंधेरा कायम रहेगा? नहीं भाई, अंधेरा बिल्कुल कायम नहीं रहेगा। हम अभी उजाला करते हैं, प्रकाश ले आते हैं। देखिए, तो मित्सुनोबू की बात कर रहे थे और एप्पल की बात हमने कर ली थी। हमने ये भी सीख लिया था कि इनमें जो रिएक्शन Mechanism इन्वॉल्व होता है वो S N two mechanism involve होता है। तो किसी ने मेरे से पूछा अगर दो OH होंगे तो क्या करेंगे, तो SN2 में लेस हिंडर्ड सेंटर से प्रोडक्ट बनाया करते थे, तो आप भी लेस हिंडर्ड वाले OH पे अटैक करा दीजिएगा। ठीक है। अच्छा, मैं नेक्स्ट स्लाइड करता हूं। अब बताइए थोड़ा बेटर हुआ क्या? नाउ इज इट फाइन, या अभी भी आपको अंधेरा और धुंधला धुंधला लग रहा है? तो आज हम बड़ा इंपॉर्टेंट एक Name Reaction डिस्कस करेंगे। आपने थंबनेल पे ऑलरेडी देख लिया होगा, हेडिंग में भी ऑलरेडी लिखा ही हुआ है। हम julia olefination को स्टार्ट करेंगे। फाइन है सर? चलिए, हाँ मुझे लगता है वो उस पीछे वाली स्लाइड की वजह से हो रहा था, अब सब कुछ ओके होगा। तो बड़ा एक अहम रिएक्शन जो मेरे से कई बार पूछा जाता है, julia olefination, पेपर में कई बार आता है, एक बहुत अच्छी Name Reaction भी है। तो कई बार GATE में तो डायरेक्टली आ सकता है और NET में किसी बड़ी रिएक्शन का एक छोटा सा पार्ट बन के आपके सामने आ सकता है। और अगर स्टीरियो का एस्पेक्ट देखा जाए तो उस एंगल से भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो आइए, वैसे तो देखिए दो रिएक्शंस होती हैं जो हम साथ में पढ़ते हैं, जूलिया और पीटरसन। यस, जूलिया और पीटरसन दो लोग हैं, इनकी रिएक्शन हम साथ में पढ़ते हैं। देखिएगा, एक रिएक्शन तो होती है आपकी julia olefination, कभी कभी हम इसे julia reaction बोल देते हैं तो कभी कभी olefination बोल देते हैं। olefination मतलब एल्कीन का बनना। और एक सेकेंड रिएक्शन होती है that is Peterson, Peterson reaction. ठीक है, तो julia olefination और पीटरसन हमेशा इनको साथ साथ ही पढ़ते हैं क्योंकि ये एलिमिनेशन बेस्ड होती हैं और दोनों में ही एल्कीन्स की फॉर्मेशन होती है। ठीक है, अब समझिएगा। तो आज के लेक्चर में हम कोशिश करेंगे कि कवर कर लें julia olefination को और पीटरसन को हम कल के लेक्चर में कवर करेंगे। क्या अभी भी ब्लर दिख रहा है? It's blurred. मैं अपने फोन में चेक करता हूं। Very good evening Ayushi, just give me a second, मैं भी एक बारी देखूं कि क्या आप लोगों को दिख रहा है।
हम्म, कोई नहीं, स्क्रीन आपको अच्छे से दिख रही है, आई थिंक स्क्रीन पे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, स्क्रीन दिख रही है, शायद थोड़ा अंधेरा है पर आप स्क्रीन से मैनेज कर लें, ठीक है। अगली बार इसको ध्यान रखेंगे sir. Uh, sir if you are watching this video please take care of this. चलिए मैंने बता दिया सर को, आ, वो टेक केयर करेंगे। बाकी स्क्रीन तो आपको प्रॉपर दिख रही है। आप क्या कर सकते हैं, रेजोल्यूशन बढ़ा सकते हैं वीडियो का, ठीक है। आ, जूलिया को, हाँ, कोची कॉन्स्की कंप्लीट नाम है इसका, तो इतना कॉम्प्लिकेट क्यों करना है हमें, हम सिंपल रखेंगे, ठीक है। ऑल ओके सर, अब पिक्चर क्वालिटी बढ़ानी पड़ेगी। यस, पिक्चर क्वालिटी को थोड़ा सा बढ़ा लें, आ, उससे थोड़ा बेटर हो जाएगा। तो अब हम स्टार्ट करेंगे बिना टाइम वेस्ट किए julia olefination को। अब सबसे पहला सवाल जो आपके मन में आना चाहिए कि जब एग्जाम में julia olefination का क्वेश्चन आएगा, कई सारे क्वेश्चनों के बीच में एक छोटा सा क्वेश्चन जूलिया का, तो हम उसको कैसे पहचान लेंगे सर कि ये क्वेश्चन तो जूलिया का है, और फिर अपने नोट्स में उस सेक्शन को याद करेंगे जो हम पढ़ के गए हैं julia olefination की रिएक्शंस। और अगर सेम नोट से आ गया तो कर देंगे, और अगर थोड़ा ट्विस्ट करके आया तो दिमाग लगाएँगे। ये अप्रोच होना चाहिए एग्जाम में क्वेश्चन के प्रति, ठीक है। तो आइए, अब तो इंपॉर्टेंट बन जाता है कि हम इसको पहचानना सीखें। जब भी आपके सामने कोई स्टार्टिंग मटेरियल आए, कैसा देखिएगा, आ, इस सेंटर पे मैंने ग्रुप लगा दिया ऑक्सीजन, ऑक्सीजन से लगा था O C O C S three, मतलब एक एसाइल ग्रुप लगा हुआ था। और इस सेंटर से मैंने एक ग्रुप लगा दिया दैट इज सल्फोन। सल्फोन क्या होते हैं पता है आपको? जब आप सल्फर, ऑर्गेनिक सल्फर वगैरह वाली रिएक्शंस पढ़ते हैं तब आपकी मुलाकात कई सारे सल्फोन, सल्फॉक्साइड्स, डाईमिथाइल सल्फाइड इनसे होती है। उनमें से ही एक कंपाउंड होता है जिसे हम सल्फोन बोलते हैं। अगर सल्फर पे double bond O, double bond O और यहां पे क्या लिखा हो, पीएच। समझिएगा फिर से इंपॉर्टेंट बात, अगर जिस सेंटर पे OAC लगा है इसको अल्फा बोल देता हूं, और इसके पड़ोसी सेंटर यानी बीटा सेंटर पे आपको एक सल्फोन का ग्रुप मिल जाए, इसका मतलब यहां पर रिएक्शन जूलिया करा सकता है। इतना ही नहीं, इतना ही नहीं, एक बात और पहचानना जरूरी है, इस एरो के ऊपर हमें क्या मिलना चाहिए, सोडियम एमेल्गम। सोडियम किसके साथ, Hg के साथ लिखा मिल गया तो तुरंत समझ जाइएगा, हाँ सर ये रिएक्शन तो कौन सी है, julia olefination. तो ऐसे आप पहचानने वाले हैं रिएक्शन को। अब एग्जामिनर ना बहुत चालाक है, वो क्या करेगा, वो आपसे ये स्टार्टिंग मटेरियल प्रिपेयर करवाएगा, वो देगा नहीं रेडी करके, आपसे कुछ रिएक्शंस करवाएगा, यहां से पीछे जाएगा दो तीन स्टेप और आपसे कुछ ऐसे रिएक्शंस सेट करेगा कि आप इसको प्रिपेयर करें। और प्रिपेयर करने के बाद एक छोटे से स्टेप में मेंशन कर देगा sodium in the presence of Hg। अब आपको समझना पड़ेगा, हाँ सर अब जूलिया कराना है।
तो सबसे पहले तो स्टार्टिंग मटेरियल को ही पहचानना है हमें। ये स्टार्टिंग मटेरियल किसका है? जूलिया का है सर। अच्छा, पीटरसन की बात हम वैसे तो कल करेंगे, बट थोड़ा सा आइडिया आप ले सकते हैं। पीटरसन रिएक्शन की बात करूं तो एक इस सेंटर पे आपके पास अगर एक OH ग्रुप है, ठीक है, चलिए जिस पे OH लगा था उसको अल्फा बोल दिया, और अगर बीटा यानी पड़ोसी सेंटर पे ग्रुप कौन सा लगा है, SiMe3 ग्रुप लगा है। यस, ये इसकी पहचान है। आपके पास एक सिलिकॉन वाला SiMe3 ग्रुप प्रेजेंट होना चाहिए भाई। देखिएगा, सिलिकॉन, इसके पास एक Me, एक Me इधर और एक Me इधर। और पीटरसन रिएक्शन को कराने के लिए वो एरो के ऊपर तीन चीजें लिख सकता है। कौन कौन सी चीजें लिखेगा कि तो वो H प्लस यानी एसिडिक कंडीशन में कराएगा, कि तो वो OH माइनस या फिर कोई ऐसा जो बेस की तरह बिहेव करे बेसिक कंडीशन में कराएगा, और एक छोटा सा और होता है लुईस एसिड के प्रेजेंस में करा सकता है। आ रही बात समझ में? तो कोई पीटरसन रिएक्शन कैसे पहचानेंगे ऐसे, कोई julia reaction कैसे पहचानेंगे ऐसे। ये तो सिर्फ बात हुई किसकी, पहचान की। अब आते हैं फटाफट रिएक्शन पे। अच्छा, रिएक्शन पे जाने से पहले अगर सेशन को आपने लाइक नहीं किया है तो एटलीस्ट लाइक तो कर दें, कंटेंट अगर आपको पसंद आए तो शेयर भी जरूर करिएगा, एंड सब्सक्राइब करके रखिए चैनल को ताकि ऐसे वीडियोस के बारे में आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। कोई व्यूअर अगर बाद में देख रहा है, आपको कोई भी डाउट हो, आप रिकॉर्डिंग देख रहे हैं, कोई भी डाउट आए आप कमेंट सेक्शन में ड्रॉप कर सकते हैं। कंटेंट पसंद आए लाइक जरूर करके जाइएगा। आइए तो बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं julia olefination को, और इस स्टार्टिंग मटेरियल को प्रिपेयर करने की कोशिश करेंगे। कोशिश ही कर सकते हैं हम। देखिए, इस सेंटर पे आपके पास एक सिक्स मेंबर्ड की रिंग ले ली और यहां से मैंने एक सल्फोन ग्रुप लगा लिया, sulphur double bond O, double bond O, और इसके सामने एक बेस डाल दिया जो फिलहाल तो यहां पर बेस की तरह ही एक्ट करेगा। एन ब्यूटाइल लिथियम ले लिया मैंने। ये क्या करेगा, यानी फर्स्ट स्टेप में एग्जामिनर क्या डाल सकता है, एन ब्यूटाइल लिथियम। अब ये तो सब जानते हैं सर, ये तो बेस की तरह एक्ट करेगा तो सबसे एसिडिक प्रोटॉन को निकाल लेगा। अब आपको पता होना चाहिए कि इस मॉलिक्यूल में सबसे एसिडिक वाला प्रोटॉन कौन सा होगा। सर जहां अनायन स्टेबल बनते हैं ना, वहां पर एसिडिक प्रोटॉन होता है। यानी इस वाले प्रोटॉन की बात करूं तो ये क्या है, बहुत ज्यादा एसिडिक। तो एन ब्यूटाइल लिथियम क्या करेगा, इस सेंटर से ब्यूटाइल नेगेटिव आपके इस प्रोटॉन को निकाल देगा और इस सेंटर पे क्या बन जाएंगे, अनायंस। आइए देखते हैं।
तो सर एक सिक्स मेंबर्ड की रिंग है, इस सेंटर पे अनायन है और यहां पर सल्फोन ग्रुप लगा हुआ है। इस ग्रुप के माइनस एम के इफेक्ट के वजह से ये नेगेटिव क्या होगा, स्टेबल होगा। अब देखिएगा सेकंड इसके सामने क्या डाल रहा है, उसने धीरे से लिख दिया R C H O. C H O मतलब एल्डिहाइड, और एल्डिहाइड तो कैसे सेंटर होते हैं सर, इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर होते हैं। हाँ बात तो सही है सर, यानी कि अब आपका नेगेटिव जो अभी जस्ट आपने प्रिपेयर किया है ये अटैक करेगा किस पे, इस एल्डिहाइडिक सेंटर पे। तो आइए अटैक करा देते हैं। ये नेगेटिव यहां से अटैक करेगा और ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ऑक्सीजन पे क्या हो जाएगी, शिफ्ट। तो यहां से बनने क्या वाला है सर, आइए यहीं पे बना देता हूं मैं एक सिक्स मेंबर्ड की रिंग सर। इस सेंटर पे तो मेरा S O two P H group लगा हुआ है, उसको लगे रहने देते हैं। अब यहां से क्या लग चुका है, एक कार्बन सेंटर जिसपे क्या लगा होगा, ओ नेगेटिव। और क्या प्रेजेंट है सर, एक आर ग्रुप प्रेजेंट है, और क्या प्रेजेंट है, एक एच ग्रुप प्रेजेंट है। ओके, तो फर्स्ट काम हमने देखा एन ब्यूटाइल लिथियम का, सेकंड काम देखा हमने आरसीएचओ का। अच्छा देखिए हम स्टार्टिंग मटेरियल की तरफ बढ़ रहे हैं क्या? हाँ सर बढ़ तो रहे हैं। देखिए जरा, एक सेंटर पे सल्फोन, यहां ओ नेगेटिव आ चुका है। अब बस कमी है तो किसकी, इस एसाइल ग्रुप की, और स्टार्टिंग मटेरियल तैयार हो जाएगा। तो आइए उस एसाइल ग्रुप को लगा देते हैं और जूलिया का स्टार्टिंग मटेरियल तैयार कर लेते हैं। उसके लिए क्या यूज करें सर, कुछ भी यूज करिए। Let suppose acyl chloride use कर लिया हमने। एसाइल क्लोराइड के केस में Cl एक लिविंग ग्रुप होगा, और भी कई चीजें यूज कर सकता है, वो मैं आगे रिएक्शंस में यूज करूंगा। नेगेटिव क्या करेगा, इस सेंटर पे अटैक, ये ऊपर ये नीचे, और यहां से Cl जनाब क्या हो जाएंगे, बाहर। तो इस ऑक्सीजन पे आके कौन सा ग्रुप लग जाएगा सर, एक एसाइल ग्रुप लग जाएगा। तो आइए अब यहां से आपका स्टार्टिंग मटेरियल तैयार हो गया। यस, अभी तो जस्ट स्टार्टिंग मटेरियल बनाया है। इस सेंटर पे क्या लगा होगा, SO2PH, और यहां से क्या लगा होगा, कार्बन सेंटर। इस कार्बन सेंटर से क्या लगा होगा, एक oxygen, C double bond O और CH3 group, और एक छोटा सा H group और एक छोटा सा R group लगा होगा। सर जैसा आपने पीछे दिखाया था वैसा तो कुछ नहीं दिख रहा है क्योंकि उसको हमने ढंग से बनाया नहीं है। तो आइए फोकस करिएगा किस पे, इस बॉन्ड पे। और ध्यान से देखिए, अगर मैं इस बॉन्ड को यहां पे बना दूं तो ये रहा मेरे पास बॉन्ड, यहां से क्या बनी हुई है मेरे पास, एक सिक्स मेंबर्ड की रिंग। कोई बात नहीं है सर, बना दिया। यहां से ऊपर के साइड क्या लगा हुआ है, SO2PH, यहां से नीचे की साइड क्या लगा देता हूं, OAC ग्रुप, और क्या लगे हुए थे, आर और एच। अब देखिए, अब दिख रहा है, यस सर, अब तो दिख रहा है मुझे, जिस सेंटर पर OAC लगा है ना, उसी के पड़ोसी सेंटर पर क्या लगा है, SO2PH। तो एग्जामिनर जूलिया का स्टार्टिंग मटेरियल प्रिपेयर करवाने के लिए आपके सामने क्या-क्या इंट्रोड्यूस करेगा। फर्स्ट स्टेप में इंट्रोड्यूस करेगा एन ब्यूटाइल लिथियम, सेकेंड में एल्डिहाइड और थर्ड स्टेप में मेंशन करेगा एसाइल क्लोराइड, ताकि आप ऑक्सीजन के ऊपर क्या लगा सकें, एक एसाइल ग्रुप लगा सकें। बताइए क्या इतनी चीजें आपने डाइजेस्ट कर ली, आपने स्टार्टिंग मटेरियल बनाना सीख लिया, तो अब फाइनली मूव करते हैं जूलिया पे। पहले तो इसकी हम क्या देखेंगे, Mechanism, कि कंप्लीट Mechanism क्या होती है, और फिर शॉर्ट ट्रिक से हम फटाफट से प्रोडक्ट्स बनाएंगे। और एट द एंड हम इसका स्टीरियो का भी एंगल देखेंगे, इसके बारे में समझेंगे कि रिएक्शन स्टीरियो सेलेक्टिव बोलेंगे, स्टीरियो स्पेसिफिक बोलेंगे, क्या बोलेंगे। वैसे आपने पढ़ा होगा कभी जूलिया, बताइए क्या होती है Julia? Is it a stereo selective reaction या एक स्टीरियो स्पेसिफिक रिएक्शन होगी, क्या होगी? फिर मैं Mechanism पे आता हूं। हालांकि इसका Mechanism इतना इंपॉर्टेंट है नहीं, आज पहली बार और आखिरी बार कॉपी में लिखिएगा और फिर उसको भूल जाइएगा। क्यों? क्योंकि हम इसका प्रोडक्ट तो सर डायरेक्टली बनाना सीखते हैं, ठीक है। अच्छा, सेशन को भाई लाइक ज़रूर करें, अगर आपको लगता है कि कंटेंट आपके काम का है, आपको पसंद आ रहा है, तो लाइक ज़रूर करिएगा एज अ कॉम्प्लीमेंट, ठीक है, मुझे प-, अच्छा लगेगा। रेस्ट, अब चलते हैं कहानी को आगे लेके सर, ठीक है। स्टार्टिंग मटेरियल तो बनाना सीख लिया, अब एक्चुअल Mechanism होता कैसे है। आ, किसी ने बोला selective, selective, very good, stereo selective, answer तो आपने सही दिया। आज इसका मतलब भी समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर कैसे, ठीक है। देखिए इस बार भी नेट में जो क्वेश्चन आया था स्टीरियो स्पेसिफिक के ऊपर आया हुआ था, डाया स्टीरियो स्पेसिफिक रिएक्शंस आपको पहचाननी थी, तो ये वाला कॉन्सेप्ट तो आपको आना ही चाहिए सर, ध्यान से देखिएगा। Let's discuss its mechanism. Mechanism थोड़ी सी टेढ़ी सी लगेगी आपको, हो सकता है टेढ़ी सी लगे क्योंकि जनरली हम ऐसे डील करते नहीं है मैकेनिज्म्स के साथ, पर इंपॉर्टेंट नहीं है। पहली और आखिरी बार लिखेंगे आप, उसके बाद भूल जाइएगा। आ, सर एक सेंटर पे OAC होता है और इसी के पड़ोसी सेंटर पर sulphur double bond O double bond O और क्या होता है, पीएच। अच्छा, इसको ट्रीट किससे किया गया है? सोडियम से। अच्छा, सोडियम के बारे में हमने इनऑर्गेनिक में पढ़ा होता है सर, ये इलेक्ट्रोपॉजिटिव होते हैं। सोडियम मेटल्स तुरंत तैयार बैठे होते हैं क्या देने के लिए? इलेक्ट्रॉन्स देने के लिए। तो सोडियम पॉजिटिव बनेगा और एक इलेक्ट्रॉन बाहर हो जाएगा, यानी सोडियम अपना इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा किसको? किसी सल्फोन ग्रुप को। फिर से सुनिएगा, सोडियम ने अपना एक इलेक्ट्रॉन डोनेट किया किसको? किसी सल्फोन ग्रुप को। अब इस सल्फोन में मैंने क्या किया, धीरे से इस बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स की होमोलिटिक क्लीवेज करा दी। तो अब बताइएगा ये जो इलेक्ट्रॉन आ रहा है उसको कौन एक्सेप्ट करेगा? सल्फर करेगा या ऑक्सीजन करेगा? सर अगर आएगा तो मेरे ख्याल से दो इलेक्ट्रॉन्स तो नेगेटिव बना लेंगे ना, तो ऑक्सीजन करना चाहिए। बिल्कुल सही बात। देखिएगा इस सेंटर पे लगा था OAC सर, इस सेंटर पे sulphur, oxygen double bond O, और यहां से क्या होगा, पीएच। समझिएगा, जैसे ही एक इलेक्ट्रॉन यहां बना, सोडियम का एक इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करके ऑक्सीजन पे तो क्या बन गया, नेगेटिव, और सल्फर पे मैं एक इलेक्ट्रॉन यूं दिखा देता हूं और नेगेटिव बना तो Na पॉजिटिव आके इससे चिपक जाएगा सर। वेरी गुड, ओके, मतलब एक इलेक्ट्रॉन डोनेट किया गया है किसके द्वारा, आ, सोडियम के द्वारा, किसको, सल्फोन ग्रुप को। अब यही प्रोसेस फिर से रिपीट होगी। अच्छा ओके सर, तो इसी प्रोसेस को हम क्या कराएंगे, एक बार और रिपीट कराएंगे। एक और सोडियम इलेक्ट्रॉन देगा और क्या बना लेगा, Na पॉजिटिव, और ये एक इलेक्ट्रॉन जो अभी यहां से निकला है फिर से इसे कौन एक्सेप्ट करेगा, हमारा सल्फोन का ग्रुप एक्सेप्ट करेगा। अभी भी इसमें एक डबल बॉन्ड ओ है सर, ऐसा करिए इसको भी ब्रेक कर दीजिए। उस इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कौन करेगा, ऑफ कोर्स सर इस बार फिर से हमारा ऑक्सीजन सेंटर एक्सेप्ट करेगा। तो इस सेंटर पे sulphur, O negative Na positive, very good. और इस सेंटर पे क्या बन जाएगा सर, इधर भी O नेगेटिव और Na पॉजिटिव लग जाएगा। सही बात है, यस सर। अच्छा, अब सल्फर पे इलेक्ट्रॉन्स कितने आ जाएंगे सर, दो इलेक्ट्रॉन्स आ जाएंगे, और यहां से ग्रुप कौन सा लगा हुआ है, पीएच ग्रुप लगा हुआ है। क्या प्रॉब्लम है, लगे रहने देंगे। और यहां पे हमारे पास हमारा लिविंग ग्रुप तैयार बैठा है, दैट इज OAC। अब समझिएगा यहां से एक ग्रुप एलिमिनेट होने वाला है। कौन सा ग्रुप एलिमिनेट होगा सर, देखिए नेक्स्ट स्टेप बहुत ध्यान से। आपके पास ये नेगेटिव मूव करेगा इस सेंटर पे, इस बॉन्ड के दोनों इलेक्ट्रॉन्स इस कार्बन पे, यानी यहां से जो ग्रुप बाहर जा रहा है वो क्या है, तो मैं ऐसे ही लिख दूं अगर, तो PH SO2 negative is the group जो यहां से क्या हो गया, इसका साथ छोड़ के चला गया। यानी कि पीछे क्या छोड़ जाएगा सर, पीछे एक अनायन छोड़ जाएगा, और यहां क्या बन जाएगा, OAC बन जाएगा। अनायन इस सेंटर पे मूव करेगा और आपके लिविंग ग्रुप को बाहर कर देगा, तो अगले स्टेप में हमारा लिविंग ग्रुप भी बाहर हो गया सर, और हमारे पास क्या बन गई, तो एक एल्कीन बन गई CH2 double bond CH2। ये तो हो गया इसका Mechanism. अब समझिएगा इस Mechanism से आप क्या सीख सकते हैं, तो एक बात सीख सकते हैं, यहां पर एक अनायन बनता है और ये बॉन्ड कैसा है, एक सिग्मा बॉन्ड है, तो कई बार इसे सॉरी इसे कई बार टाइम मिल जाएगा रिएक्शन में बॉन्ड को रोटेट करने के लिए। सर क्या बता रहे हैं, जब मैं स्टीरियो एस्पेक्ट यूज करूंगा तो मैं यहां पे बॉन्ड्स को रोटेट भी करूंगा। समझिए, अगर लिविंग ग्रुप बाहर जाता है तो अनायन बनता है, यहां सिग्मा बॉन्ड होने की वजह से कभी ये बॉन्ड्स रोटेट भी हो सकते हैं। उसी रोटेशन का फायदा मैं आगे रिएक्शंस में उठाऊंगा, ठीक है। तो फिलहाल तो ये इसकी Mechanism हो गई, लास्ट में हमें मिल क्या गया, एल्कीन। अब हम इसका शॉर्ट ट्रिक देख लेंगे कि डायरेक्ट प्रोडक्ट कैसे बनाना है।
um, कौन सा है सर इस रिएक्शन का Mechanism, कौन सा है इस रिएक्शन का? तो आप कह सकते हैं ये काइंड ऑफ रेडिकल पाथवे से पहले इसने इनिशिएट किया, फिर एक कार्बानायन बनता है और इसको बाहर कर दिया। आ, ऐसे कोई स्पेसिफिक एलिमिनेशन तो आप नहीं बोल सकते कि यहाँ पे E1 होती है, यहाँ पे E2 होती है या E1 C भी होती है। हाँ, लेकिन एलिमिनेशन ज़रूर होता है, एक ग्रुप बाहर जाता है और फिर हम इसको बाहर करते हैं। ठीक है प्रशांत, समझ में आ गया आपको? यस लीला, सिंगल बॉन्ड के अलोंग रोटेशन हो सकती है। तो इस Mechanism को फटाफट छाप लीजिए। आ, ये Mechanism आपको ना ओल्ड क्लेडन में मिलेगा। पुरानी वाली क्लेडन की जो बुक है उससे उन्होंने इस Mechanism को शायद निकाल दिया है या पता नहीं क्या किया, उसमें मेंशन नहीं किया। लेकिन अगर आपको जानना है इसकी Mechanism के बारे में तो सेम आपको ओल्ड वाली जो क्लेडन बुक की बुक आती है जिसमें हमारे तीन ऑथर्स थे उसमें मिल जाएगा। नई वाली में शायद ना मिले क्योंकि उसमें से एक्सट्रैक्ट कर दिया गया है। julia reaction तो है, Mechanism नहीं है शायद। चलिए ठीक है, आगे चलें। हाँ सर ठीक है, Mechanism वगैरह तो हमें तो क्वेश्चन कैसे करना है ये सिखाइए। तो आइए पहले तो शॉर्टकट देख लेते हैं कि सीधा प्रोडक्ट कैसे बनाना है। अच्छा, अगर आपको याद आ रहा हो तो अभी हमने पीछे एक सल्फोन बनाया था। सल्फोन कैसा बना था हमारा सर? सिक्स मेंबर्ड की रिंग थी, इस सेंटर पे क्या लगा था? OAC, और हमारे पास यहाँ पे एक और ग्रुप था दैट इज आर, और जस्ट इस सेंटर पे हमारे पास सल्फर डबल बॉन्ड ओ, या फिर मैं सिंपल लिख देता हूं SO2PH ग्रुप प्रेजेंट था। समझिएगा। अब इस सल्फोन को और यानी इस ग्रुप को मैंने ट्रीट कर दिया किससे? सोडियम Hg। तो अब क्या बार बार Mechanism करेंगे? अरे नहीं भाई, सिंपल सी बात है, इस ग्रुप को बाहर करना है, आउट, इसके जगह पे अनायन बनाना है, अनायन इधर आएगा, OAC को बाहर कर देंगे। यानी इन शॉर्ट अगर डायरेक्ट प्रोडक्ट बनाना हो तो, तो बहुत आसान रिएक्शन है सर। इस सेंटर पे एल्कीन बनानी है, इधर आर लगा होगा और इधर एच लगा होगा, बन जाएगा प्रोडक्ट, बस इतना ही करना है। लेकिन जब इस रिएक्शन में स्टीरियो वगैरह इन्वॉल्व कर लेते हैं तब कभी-कभी ये रिएक्शन थोड़ी बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो जाती है। ठीक है, तो फिलहाल इतना छापिए, फिर हम आगे चलते हैं। यस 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 प्रशांत, वो जो तीन चार ऑथर्स, कई सारे ऑथर्स थे पुरानी वाली क्लेडन, उसकी बात कर रहा हूं। ठीक है, तो इन शॉर्ट हमें सीधा प्रोडक्ट ऐसे बनाना है, और ये तो आप खुद भी समझ सकते थे, राइट। इसमें कुछ नया तो मैंने बताया नहीं है, पीछे हमने जो देखा वही अब हम डायरेक्ट कराने लगे हैं और हमें हमारा प्रोडक्ट मिल जाता है। चलिए, तो अब इसमें कुछ टाइप ऑफ क्वेश्चंस बन सकते हैं, थोड़े से इजी वाले, फिर थोड़े से मीडियम लेवल वाले, फिर थोड़े से हार्ड वाले। तो आइए सबसे पहले टाइप का क्वेश्चन करिए जरा। मैं क्वेश्चन लिख रहा हूं, आप प्रोडक्ट बनाइएगा, ठीक है। क्वेश्चन मैं एक बार ही देख लूं, कुछ गड़बड़ ना हो जाए।
ठीक है, चलिए आप कोशिश करिएगा प्रोडक्ट बनाने का। आ, ये रहा आपके पास एक सिक्स मेंबर्ड की रिंग, इस सेंटर से डबल बॉन्ड बना रखा है, यहाँ पे S O two P H दे रखा था, राइट। अब इसके सामने मैंने फर्स्ट डाल दिया क्या, चलिए एन ब्यूटाइल लिथियम ले लिया। फिर मैंने इस सेकंड सेंटर पे सेकंड क्या डाल दिया, ए सी टू ओ लिख दिया। थर्ड मैंने मेंशन कर दिया, ओके सेकंड को नहीं, ये हमारा थर्ड नंबर पे आएगा। आ, इस सेंटर पे मेंशन कर दिया पी एच सी एच ओ, इधर मेंशन कर दिया ए सी टू ओ, और फोर्थ में फाइनली डाल दिया हमने सोडियम एमलगम। स्टार्ट हो जाइए और प्रोडक्ट बनाइए। अब देखिए एग्जाम में ये सब कुछ लिखा आ जाए तो आपको समझना पड़ेगा ये क्वेश्चन जूलिया का है, पहले आपसे बनवा रहा है कुछ और फिर रिएक्शन करवा रहा है। करिए फटाफट, बनाइए प्रोडक्ट। अगेन क्लेडन का ही क्वेश्चन है ये। सर CSIR NET में ऑर्गेनिक का क्वेश्चन रिपीट होते हैं या means to approach question previous? NET में एक्चुअली क्वेश्चन रिपीट तो नहीं होते हैं, हाँ, लेकिन मोर और लेस अप्रोच तो सेम रहती है। आ, मैं ऐसा बोलूँगा, अगर लेट सपोज ऑर्गेनिक में नियर अबाउट हंड्रेड से हंड्रेड हंड्रेड मार्क्स की मान लो आपकी ऑर्गेनिक आ रही है, तो उसमें से सेवेंटी मार्क्स का अप्रोच वाला क्वेश्चन होगा जो पीछे पूछा जा चुका है, और जो बचे हुए थर्टी मार्क्स हैं या थर्टी फाइव टू फोर्टी मार्क्स हैं वो नए क्वेश्चंस होते हैं, नए अप्रोच वाले क्वेश्चंस होते हैं। ठीक है, तो इसको आप इस रेशियो में डिवाइड कर सकते हैं। चलिए प्रशांत, वैसे तो क्लेडन हमें सारी ही पढ़नी चाहिए, लेकिन अगर आपको कोई स्पेसिफिक टॉपिक पढ़ना है तो उस हिसाब से चैप्टर को पढ़ लीजिएगा। ठीक है सर, आरपीएससी असिस्टेंट प्रोफेसर की तैयारी भी IFAS आ, करवाता है क्या? हाँ बिल्कुल करवाता है एक एक क्लासेस। अगर आपको इसके रिगार्डिंग कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप IFAS की वेबसाइट पर विजिट करें, वहां से आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। ठीक है, चलिए फटाफट से प्रोडक्ट बना लीजिए भाई। प्रोडक्ट बन जाए तो बताइएगा कैसा आपका प्रोडक्ट बन रहा है। मैं बना दूं क्या प्रोडक्ट आपके लिए? बताइएगा कि कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। मैं कुछ ऑप्शंस ही फ्रेम कर देता हूं। हम्म, तीन ऑप्शंस मैंने बना दिए, आप मुझे बता दीजिए कि कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा आपके अनुसार।
नहीं रुकिए थोड़ा, हाँ रुके हुए हैं, बिल्कुल रुके हुए हैं, मैंने तो सिर्फ ऑप्शंस ही दिए हैं। सर सेट, सेट के एग्जाम में हेल्प करें सर, तो सेट के लिए ही तो पढ़ा रहे हैं, ये सारी रिएक्शन तो सेट में भी आती हैं, राइट। ओवरऑल सारे जो एग्जाम्स हैं उसमें julia reaction तो आती ही है, और थोड़ा स्पेसिफिक सेट के बारे में जानना चाहते हैं आप तो आपको करना क्या है, सेट के पी वाई क्यू सॉल्व करने हैं, कॉन्सेप्ट पढ़ना है और सेट के पी वाई क्यूज लगाने हैं। अ, फटाफट से मुझे बताएं प्रोडक्ट कौन सा बन रहा है। वन टू थ्री, वन ये हो गया आपका ऑप्शन, टू हो गया ये ऑप्शन और थ्री हो गया ये ऑप्शन। बताइए ए बी में cis and trans product. Namrata A, Himangi one, Leela one, one and two, दोनों में से एक ही मेजर बनने वाला है, तो कौन सा मेजर बनाओगे आप? अब आप बता दीजिए। शुभाजीत एंड लीला, ए और बी में से किसको मेजर बनाओगे आप? सिस को तो बनाओगे नहीं, तो ट्रांस को बना देंगे सर। आइए फटाफट से इस क्वेश्चन को देखें। एन ब्यूटाइल लिथियम मतलब इस सेंटर पे नेगेटिव बनेगा sir, P S C H O attack करना पड़ेगा ना, तो ये रहा आपके सामने aldehyde, C double bond O, यहां से पी एच लगा है और यहां से एच लगा है। ये नेगेटिव क्या करेगा सर, इस सेंटर पे अटैक और इलेक्ट्रॉन डेंसिटी शिफ्ट, राइट। तो प्रोडक्ट कैसा दिख रहा है सर? इस सेंटर पे डबल बॉन्ड, यहां क्या लगा होगा आपके पास, एस ओ टू पी एच, इस सेंटर से क्या लगा होगा, C O negative, and you have P H at this centre, और एक छोटा सा एच लगा होगा। अब पीछे जो काम एसाइल क्लोराइड कर रहा था, यहां पर वो काम कौन करेगा, एनहाइड्राइड करेगा। एनहाइड्राइड का स्ट्रक्चर कैसा होता है, ऐसा होता है। अच्छा, एनहाइड्राइड की बात छेड़ी गई है तो आप बता सकते हैं एनहाइड्राइड के बेसिस पे एक बहुत ही प्यारी सी Name Reaction पढ़ते हो आप जब इंटरमीडिएट टॉपिक पढ़ते हो तब, ये होता है एनहाइड्राइड आपका, ठीक है। तो एनहाइड्राइड में होगा क्या, फिर से ये एसाइल ग्रुप लग जाएगा इसके ऊपर, देखिए ये आपके पास एनहाइड्राइड ओ नेगेटिव अटैक करेगा, ऊपर नीचे इसको यहां से बाहर कर देंगे। तो अभी जस्ट हमने स्टार्टिंग मटेरियल तैयार किया है किसके लिए, अपने julia olefination के लिए सर। इस सेंटर पे क्या लग जाएगा, ओ ए सी, और यहां क्या लगा हुआ है, S O two P H. Complete mechanism तो करेंगे नहीं हम, सिंपली क्या करेंगे सर, अपने इस S O two P H को बाहर करेंगे और यहां पे अनायन बना देंगे। ये अनायन इस सेंटर पे जाएगा और ओ ए सी क्या हो जाएगा, बाहर।
अब समझिए, जब अगर आपने इस सेंटर पे अनायन बनाया, तो मैं अनायन बना देता हूं, डबल बॉन्ड, यहां क्या है, एक अनायन है। अब इस सेंटर पे क्या लगा था, पीएच। अब ध्यान से देखिए, ये आपके सामने क्या है सर, ये तो एक सिंगल बॉन्ड है, और सिंगल बॉन्ड क्या कर सकते हैं, बॉन्ड रोटेशन शो कर सकते हैं। मतलब ये पीएच अगर इस साइड है तो रोटेट करके कहां जा सकता है, उधर भी जा सकता है। और यहां से एल्कीन अगर दो बन सकती है सर, मैं इसी स्टेट में बना दूं तो Z बन जाएगी, घुमा के बना दूं तो E बन जाएगी, लेकिन कौन सी ज्यादा बनेगी, तो E वाली मेजर होगी सर। तो E वाली एल्कीन को हम एज अ फाइनल प्रोडक्ट बना देंगे। तो देखिए जरा, यहां से जब मैं प्रोडक्ट बनाऊंगा तो कौन सा प्रोडक्ट बनना चाहिए, फर्स्ट वाला आपका product as a major product बनना चाहिए, क्योंकि इस एल्कीन की हम बात करें तो फर्स्ट प्रायोरिटी इधर, फर्स्ट प्रायोरिटी इधर, तो ये एक ई एल्कीन होगी, तो one will be your correct answer. समझ में आ गया सबकी? यस, वेरी नाइस, एक एक क्लासेस। तो एनहाइड्राइड के बेसिस पे जो हम Name Reaction पढ़ते हैं उसका नाम क्या होता है, पर्किन। तो कभी बाद में हम, अब देखिए ऐसे ही आपको रिलेट करके मॉलिक्यूल से नेम रिएक्शंस को भी ध्यान रखना होगा। एनहाइड्राइड आपके दिमाग में हमेशा होना चाहिए, इसका इनोलेट वगैरह बना के एल्डिहाइड पे अटैक करते हैं तो उसको पर्किन बोलते हैं, ठीक है। तो कभी किसी और लेक्चर में पर्किन भी डिस्कस करेंगे। फिलहाल जूलिया का हमें प्रोडक्ट मिल गया सर, ई वाला प्रोडक्ट क्या हो जाएगा, मेजर प्रोडक्ट हो जाएगा। Is it fine? चलिए एक क्वेश्चन और कर लेते हैं, ठीक है। एक क्वेश्चन आप होमवर्क के लिए लिख लीजिए, इस क्वेश्चन को आप घर पे ट्राई करिएगा, अपने कॉपी में लिख लीजिए। क्वेश्चन क्या कहता है, इस सेंटर पे ये ग्रुप लगा है, इधर S double bond O double bond O और क्या लगा था, पीएच, ठीक है। इसको ट्रीट कर दिया किससे, N butyl lithium. Second step में क्या डाल दिया, C S three C H O. Third step में क्या डाल दिया, C S three C O C L. बस ऐसे ही शॉर्ट में करके लिख देगा, और अगर आप ठीक से रिवाइज करके नहीं गए हैं तो आप सब भूल जाएंगे और गड़बड़ कर देंगे। तो ये आपका होमवर्क, इसको आप आराम से जब रिवाइज करिएगा तो करिएगा, ठीक है। हो जाएगा ना ये क्वेश्चन, सेम वैसा ही है। एन ब्यूटाइल लिथियम प्रोटॉन निकालेगा, उसके बाद क्या करना है आपको, C S three C H O पे अटैक करना है, प्रोटेक्ट कराना है और प्रोडक्ट बना लेना है। ये दिख रहा है आप लोगों को, मैं इसको फिर से लिख देता हूं। <clears throat> ठीक है, चलिए इसको कॉपी कर लीजिए, इसको कर लीजिएगा, यस सर बन जाएगा। चलिए अब आते हैं थोड़ा सा स्टीरियो वाले एस्पेक्ट पे। स्टीरियो वाला एस्पेक्ट थोड़ा सा इंपॉर्टेंट बन जाता है और इस केस में हमें ये भी बताना पड़ेगा कि स्टीरियो स्पेसिफिक हो सकती है रिएक्शन या नहीं हो सकती, ठीक है। हाई लेट सपोज <clears throat> हमारे पास एक फॉर्म आई, इधर क्या लगा हुआ था R1 और इस सेंटर पे क्या लगा हुआ था R2। यहां से अबव द प्लेन एक ग्रुप लगा दिया, दैट इज SO2PH, ये तो क्या हो जाएगा हमारा सल्फोन ग्रुप हो जाएगा। और यहां पर अबव द प्लेन क्या ले लिया OAC। स्टार्टिंग मटेरियल तो किसका है? हाँ सर, ये स्टार्टिंग मटेरियल अभी भी julia olefination का है और जैसे ही आपने इसके सामने सोडियम अमेलगम डाल दिया, ये तो कंफर्म हो गए हम कि जूलिया करानी है। ठीक है, इसको देख लिया हमने। अब इसी के पड़ोस में एक क्वेश्चन और, इस सेंटर पे चलिए R1 था, इस सेंटर पे चलिए R2 था, फिर से इस सेंटर पे मैंने लगा दिया SO2PH और यहां पर बिलो द प्लेन क्या ले लिया OAC। एंड अगेन जैसे ही सोडियम अमेलगम आएगा, यस julia olefination. चलिए आप खुद ट्राई करिए, अच्छा एक बारी थोड़ा समय लीजिए, इस पे दिमाग खर्च करिए, यहां से P और यहां से Q बनाने की कोशिश करिए, फिर मैं इस रिएक्शन को एक्सप्लेन करता हूं। आरपीएससी असिस्टेंट प्रोफेसर वाले कोर्स में ऑर्गेनिक आप ही पढ़ाएंगे आ, क्या सर? एक ही क्लासेस जो भी टीचर उसके लिए स्पेशलाइज्ड हैं वो आपके टॉपिक्स लेंगे, और अगर कोई टॉपिक थोड़ा सा हायर लेवल का हुआ तो ज़रूर हम भी वहाँ आएंगे। तो जो टीचर जिस टॉपिक के लिए स्पेशलाइज्ड होंगे ना वही आपके क्लासेस लेंगे, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि आ, सिर्फ मैं ही मैं क्लास ले रहा हूँ, ऑफकोर्स आपको अदर टीचर्स भी मिलेंगे, ठीक है। <clears throat> बनाएं बनाएं प्रोडक्ट बनाएं फटाफट। आ, पहले तो डिसाइड करिए क्या होगा, फिर एक सवाल और पूछ लिया जाएगा आपसे कि ये रिएक्शन स्टीरियो स्पेसिफिक है या नहीं है। Is this reaction stereo specific? Yes या नो? ठीक है, ये भी कैसे पता करें सर स्टीरियो स्पेसिफिक का क्या मतलब होता है, इसको भी समझ में आना चाहिए, तभी तो हम स्टीरियो स्पेसिफिक बता पाएंगे। क्यों बताएं, क्या दोनों के केस में प्रोडक्ट सेम बन रहे हैं, अलग अलग बन रहे हैं, कैसे बन रहे हैं?
Same product, very good. इस पे कोई कमेंट आपका, रिएक्शन स्टीरियो स्पेसिफिक होगी या नहीं होगी? No, okay. E alkene, very good, E alkene तो बननी चाहिए, बनेगी भी। आइए, अगर इस रिएक्शन को थोड़ा सा ध्यान से देखा जाए तो सबसे फर्स्ट स्टेप में क्या होगा, अब ये तो हमें पता है ना, तो अब ये हम बार बार थोड़ी करेंगे, हमने सीधा यहाँ पे बनाया सर। चलिए इसके लिए मैं यहाँ बना देता हूँ सर। इस सेंटर पे ऐसा करिए, अनायन बनाइए, इधर आर वन ग्रुप लगा होगा, इस सेंटर पर बिलो द प्लेन क्या है, OAC, और इस सेंटर पर क्या लगा होगा, आर टू ग्रुप लगा होगा। सही बात है। और अगर मैं यहां से बनाऊं तो फिर से क्या होगा, S O two P H बाहर हो जाएगा। अच्छा सॉरी, मैंने स्टीरियो गड़बड़ बना दी, इसको हम क्या करेंगे, इसको तो पहले हम बनाएंगे अबव द प्लेन। अबव है तो अबव से दिखाना पड़ेगा, ठीक है, अबव। अब यहां से जैसे ही SO2PH बाहर जाएगा सर, तो इस सेंटर पे क्या बनेगा, बिलो द प्लेन OAC आ जाएगा। इधर क्या लगा है हमारा, R1 ग्रुप लगा है, इस साइड हमारा R2 ग्रुप लगा है, और यहां क्या बन जाएगा, अनायन। तो फर्स्ट स्टेप में तो आप सबने यही किया होगा। नाउ अब आप सबको पता है कि ये वाला बॉन्ड क्या है, एक सिग्मा बॉन्ड है। इसके अलोंग हम रोटेशन भी कर सकते हैं और डिफरेंट कन्फर्मर्स भी बना सकते हैं। अरे बना सकते हैं ना भाई, यस सर बिल्कुल बना सकते हैं। अच्छा यहां पर बिलो द प्लेन क्या लगा होगा, हाइड्रोजन लगा होगा, और इस सेंटर पर अबव द प्लेन क्या लगा होगा, तो यहां हाइड्रोजन लगा होगा सर। अच्छा क्या आपने ऐसी प्रोजेक्शंस के लिए न्यूमैन फॉर्म कभी बनाया है? हम इसके लिए न्यूमैन फॉर्म भी बना सकते हैं। वो कैसे बनेगा सर, तो देखिएगा, लेट सपोज कोई व्यूअर या ये आपकी आई हो गई, ठीक है, आप इस सेंटर से इसको देख रहे थे तो आपको क्या दिखाई देगा सर, ये फ्रंट वाला कार्बन दिखाई देगा जिसपे क्या लगा हुआ है, आपका अनायन लगा हुआ है, और हमें सर ये पीछे वाला कार्बन दिखाई नहीं देगा, लेकिन उसके ऊपर लगे सब्सटीट्यूएंट्स दिखाई देंगे। सेम वही हम इसके लिए करेंगे। अगर यहां से कोई आई बना दूं और यहां से देखेंगे तो ये कार्बन दिखेगा, पीछे कार्बन नहीं, उस पर सब्सटीट्यूएंट्स हमें दिखेंगे। तो समझिएगा, लेट सपोज ये फ्रंट वाला कार्बन हो गया, मैं क्या ड्रॉ कर रहा हूं, न्यूमैन प्रोजेक्शन। तो फ्रंट कार्बन पे ग्रुप्स कौन कौन से लगे सर, आर वन लगा है और एच लगा है, तो ऐसा मान लिया चलिए आपका आर वन ग्रुप इस साइड है, आपका एच ग्रुप इस साइड है, और एक क्या प्रेजेंट होगा, एक अनायन प्रेजेंट होगा सर।
तो ये कहानी तो कहां की हो जाएगी, फ्रंट वाले सेंटर की हो जाएगी। अच्छा, बैक साइड वाले सेंटर पे क्या हो रहा होगा सर? बैक साइड वाले सेंटर पे ना आ, मेरे पास तीन सब्स्टिट्यूएंट्स दिखाई देंगे। कौन कौन से? एक तो R2, एक H और एक OAC। सही बात है। और अगर मैं इस फॉर्म को बना रहा हूं तो हमेशा ये R2 ग्रुप और ये R1 ग्रुप क्या चाहेंगे? अगर ये कोई बल्कि ग्रुप्स हैं, कोई एल्काइल चेन है, तो ये हमेशा क्या चाहेगी कि ये मैक्सिमम डिस्टेंस पे रहें सर, एक दूसरे से जितना दूरी बना सकते हैं उतने दूरी बना के रखें। और सेम वही यहां पर होगा सर, ये R1 ग्रुप और ये R2 ग्रुप क्या चाहेगा कि हम एक दूसरे से मैक्सिमम डिस्टेंस पे रहें सर। और ऐसा ये भी कर सकता है क्योंकि बॉन्ड रोटेशन यहां पे भी अलाउड है, और ऐसा ये भी कर सकता है क्योंकि बॉन्ड रोटेशन यहां पर भी अलाउड है। तो ये दोनों ही क्या चाहेंगे, हम एक ऐसी कन्फर्मर को पकड़ें जहां पर R1 और R2 ग्रुप कहां पे रहें, मैक्सिमम डिस्टेंस पे रहें सर। ठीक है, तो R1 और R2 को अपोजिट कर दिया, इस सेंटर पे H ले लिया और यहां क्या लगा दिया, OAC लगा दिया। समझिएगा, ये फॉर्म भी रोटेट करके कहां आ जाएगा, इधर, और ये फॉर्म भी रोटेशन के बाद कहां आ जाएगा, इधर। अब बनेगा क्या सर? तो आप सिंगल स्टेप में यहां से भी बना सकते थे। कैसे? नेगेटिव यहां मूव करेगा सर, OAC बाहर हो जाएगा। सेम आप इसको यहां भी लगा सकते थे, नेगेटिव मूव करेगा सर और OAC बाहर हो जाएगा। एक्चुअली होता क्या है, ये नेगेटिव इस OAC के सिग्मा स्टार ऑर्बिटल में अटैक करता है। हम तो क्या करते हैं, डायरेक्टली यहां से और इसको बाहर कर देते हैं, ऐसे भी कर सकते थे, यहां से डायरेक्टली मूव करके इसको बाहर कर देते हैं। लेकिन अगर थोड़ा सा स्टीरियो समझना है, एग्जाम में ये बना के आ जाए, इसका मतलब क्या होता है, तो इसका जो सिग्मा, सॉरी, इसका जो नेगेटिव वाला ऑर्बिटल है, ये किसके साथ एक्लिप्सिंग स्टेट में पड़ा होगा, सिग्मा स्टार के साथ पड़ा होगा। किसका सिग्मा स्टार? इस OAC का सिग्मा स्टार। अगर आप इसको साइड एंगल से देखेंगे तो कैसा दिखाई देगा पता है? देखिए यहां पर शॉर्ट में बनाने की कोशिश करता हूं, यहां नेगेटिव होगा, इस सेंटर पे क्या लगा होगा, OAC। इसका सिग्मा स्टार ऑर्बिटल कहां होगा, इस सेंटर पे। अगर कहीं इस साइड R1 और H है तो इस साइड ऊपर के साइड बनाना चाहिए था। देखिए कहीं इस साइड क्या लगा होगा R2 और कहीं इस साइड क्या लगा होगा H। मैंने इसको क्या किया, 100 हॉर्स में बना दिया ताकि आपको साइड व्यू दिखाई दे। अब होता क्या है ना, ये नेगेटिव इसके सिग्मा स्टार में अटैक करके OAC को बाहर कर देता है, और ये हमेशा अपने आप को कैसे अरेंज करेगा ताकि R1 और R2 ग्रुप्स एक दूसरे से कहां रहें, मैक्सिमम डिस्टेंस पे रहें सर। आ रही बात समझ में? तो बस यहां से हमने अटैक किया, इसको बाहर किया। तो जब एल्कीन बनाएंगे तो कैसी बनेगी, अब देखिए अगर ये दोनों इस कॉमन इंटरमीडिएट पे आ जाएंगे तो यहां से भी एल्कीन कैसी बनेगी, ई, यहां पे R1 और इस सेंटर पे क्या लगा होगा R2, एक ई एल्कीन बना दी। और यहां से भी अगर हम एल्कीन बनाएंगे तो कैसी बनेगी, एक हमने ग्रुप लगा दिया R1 और यहां पे ग्रुप लगा दिया दैट इज R2। अब समझिएगा, ठीक है सर, प्रोडक्ट्स तो क्या बना लिए हमने सेम, ये मुझे पता लग गया कि जो P और Q बनते हैं वो क्या बनते हैं सेम। ये स्टीरियो स्पेसिफिक का क्या पंगा है, किन रिएक्शंस को हम स्टीरियो स्पेसिफिक बोलते हैं, ये कैसे समझ में आएगा सर? आइए एक छोटा सा क्वेश्चन का पहले आंसर कर दीजिए। लेट सपोज यहां पे जो स्टार्टिंग मटेरियल है इसको X बोल दिया, यहां पे जो स्टार्टिंग मटेरियल है इसको Y बोल दिया, तो X और Y में क्या रिलेशनशिप है? स्टीरियोकेमिस्ट्री में पढ़ते हैं ना, दो मॉलिक्यूल्स के बीच में रिलेशनशिप निकालते हैं। जरा बताइए X और Y में क्या रिलेशनशिप होगी? एनेंशियोमर्स हैं, आइडेंटिकल्स हैं, डायास्टीरियोमर्स हैं, क्या होना चाहिए? बस ये सिंपल सी बात पूछी गई है। शुभाजीत कह रहे हैं डायास्टीरियोमर्स, वेरी गुड। बाकी लोग भी बताएं। प्रतिभा कह रही हैं आइडेंटिकल, अच्छा। Good evening Rutuja, very good evening. देखिए अगर आप आरएस कॉन्फ़िगरेशन निकालें तो भी बता सकते हैं इस सेंटर की और इस सेंटर की कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा, सेम होगा। जबकि OAC वाले सेंटर की कॉन्फ़िगरेशन की बात करूं तो ये तो चेंज हो जाएगा। जब एक सेंटर की कॉन्फ़िगरेशन सेम रहे और दूसरे की चेंज हो जाए तो रिलेशनशिप क्या होती है, तो डायास्टीरियोमर होती है। मैं अगले पेज पे लेके चलता हूं, देखिएगा। X एक स्टार्टिंग मटेरियल, Y एक दूसरा स्टार्टिंग मटेरियल, और इनके बीच में रिलेशनशिप कैसी है, डायास्टीरियोमर्स। वेरी गुड। तो जब भी ऐसा हो कि दो डायास्टीरियोमर्स से आपको प्रोडक्ट मिल रहा हो और लेट सपोज X वाला आपको एक ई एल्कीन देता हो, कैसी एल्कीन देता हो, ई एल्कीन, और Y वाला आपको लेट सपोज एक Z एल्कीन देता हो, ठीक है। यहां से जब आप रिएक्शन करा रहे थे तो यहां एक ई एल्कीन मिल रही थी, यहां पे Z मिल रही थी। एक डायास्टीरियोमर दूसरा प्रोडक्ट दे, दूसरा डायास्टीरियोमर दूसरा प्रोडक्ट दे, तो ऐसी रिएक्शंस को बोला जाता है स्टीरियो स्पेसिफिक। ऐसी रिएक्शन को हम क्या बोलते हैं, स्टीरियो स्पेसिफिक रिएक्शन बोलते हैं। चलिए तो आइए इस बात को अपनी julia reaction में ढूंढते हैं। हमें पता लगा कि X और Y तो क्या है, डायास्टीरियोमर्स, लेकिन यहां पे ऐसा नहीं हो रहा। इस रिएक्शन में X और Y ऑफ कोर्स डायास्टीरियोमर्स थे, लेकिन X भी एल्कीन कैसी देता है, एक E एल्कीन, और Y भी कैसी एल्कीन देता है, E एल्कीन। मतलब क्या ये रिएक्शन स्टीरियो स्पेसिफिक होगी? नहीं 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 सर, ये रिएक्शन एक नॉन स्टीरियो स्पेसिफिक है।
Non stereo specific reaction है। आई बात समझ में? तो जूलिया का याद रखिएगा, हम इसे स्टीरियो स्पेसिफिक नहीं बोलते, हम इसे नॉन स्टीरियो स्पेसिफिक रिएक्शन बोलते हैं। Is it okay? X और वाई अगर दो डायास्टीरियोमर्स हों और एक से एक दूसरी एल्कीन मिल रही हो और इससे दूसरी एल्कीन मिल रही हो, तो ऐसी रिएक्शंस को क्या बोलेंगे? स्टीरियो स्पेसिफिक बोलेंगे। और अगर ना हो, ऐसा ना मिल रहा हो सर, दोनों से सेम प्रोडक्ट मिल रहा हो, तो उसको क्या बोलेंगे? नॉन स्टीरियो स्पेसिफिक बोलेंगे। क्या आप इस बात को डाइजेस्ट कर पाए? बताइए। आइडेंटिकल, अभी भी आइडेंटिकल लग रहा है क्या आपको? दिनेश पाल, दिनेश पाल कह रहे हैं आइडेंटिकल। अरे भाई ये किस एंगल से आइडेंटिकल लग रहा है? एक सेंटर का सेम है, यहाँ ये OAC अबव है, यहाँ बिलो है, कैसे कैसे कह सकते हैं आप ये? ठीक है, चलिए, तो ये जूलिया की इंपॉर्टेंट बात हो गई। तो ये क्या आया? No, this is not stereo specific. Stereo specific reactions क्या होती हैं? तो जो ऐसा रिलेशनशिप रखती हैं उनको हम स्टीरियो स्पेसिफिक बोलते हैं। कैसा? ऐसा वाला। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। अब एक बड़ी प्यारी सी रिएक्शन आती है जिसको हम बोलते हैं वन स्टेप julia reaction. ये क्या होती है सर? आई थॉट्स, हाँ रोटेशन तो होगा, रोटेशन तो बिल्कुल होगा, लेकिन आपको इन दोनों मॉलिक्यूल्स में क्या निकालना है? आरएस मतलब रिलेशनशिप निकालना है। और रिलेशनशिप के लिए क्या चेक करते हैं कि मिरर इमेज होगा, नॉन सुपर इम्पोजिबल होगा तो बोल देंगे एनेंशियोमर है। रोटेशन के बाद सेम हो जाएगा तो आइडेंटिकल बोलेंगे। तो अगर मैं इसको रोटेट करूंगा तो सेम कैसे होगा? R1 और R2 तो घूम जाएंगे, सेम साइड आ जाएंगे। यहां तो R1 R2 कैसे हैं? एक दूसरे के अपोजिट साइड है, क्यों? ठीक है प्रतिभा, चलिए तो ऐसे सिली मिस्टेक्स तो ना करें। आई अब एक बड़ी प्यारी रिएक्शन होती है जिसको हम बोलते हैं one step Julia reaction. One step Julia, ये क्या होती है सर? देखिए जितना सुनने में ये अच्छा लग रहा है कि सर वन स्टेप में हो जाएगा, मतलब छोटी सी रिएक्शन होगी, पर उतना होता नहीं है। मैं आपको स्टार्टिंग मटेरियल बनाता हूं और आपको थोड़ा सा दिमाग खुद ही लगाना पड़ेगा। देखिएगा स्टार्टिंग मटेरियल भी इसका थोड़ा खतरनाक सा ही दिखता है। Sulphur double bond O double bond O, इस सेंटर से चलिए लगा दिया CH2 और PH।
तो एक सल्फोन ग्रुप लिया, लेकिन इस सल्फोन पे अब मैं एक फाइव मेंबर्ड की रिंग बना रहा हूं, नाइट्रोजन डबल बॉन्ड नाइट्रोजन, यहां से फिर नाइट्रोजन डबल बॉन्ड और नाइट्रोजन, या फिर शायद डबल बॉन्ड्स की पोजीशन ऐसी नहीं है। डबल बॉन्ड्स कहाँ लगे हुए हैं, एक डबल बॉन्ड इस सेंटर पे लगा हुआ है और हमारे पास एक डबल बॉन्ड इस सेंटर पे, और इसके पास क्या लगा होगा, एक H लगा होगा। ठीक है, इसको मैं फिर से बना देता हूं, यहां पर एक H लगा है। तो आपके पास कुछ ऐसा स्टार्टिंग मटेरियल आएगा और इसके सामने हम क्या डालेंगे, कोई भी बेस डाल सकते हैं। लेट सपोज आ गया L H M D S. ये क्या है सर, ये जैसे आपके एल डी ए वाले बेस होते हैं ये भी वैसा ही है, नाइट्रोजन बेस होता है, इधर सिलिकॉन जिसपे तीन एम ई लगे होंगे, इधर सिलिकॉन जिसपे तीन एम ई लगे होंगे, और यहाँ क्या होगा, लिथियम। ठीक है, ये भी एक एल डी ए जैसा बेस है, बेस है तो प्रोटॉन निकालेगा। फिर यहां से बनेगा P, और P बनने के बाद इसके सामने इंट्रोड्यूस कर दिया जाएगा एक इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर, और यहां से बनेगा Q। अब अगर आपको पीछे वाली रिएक्शंस याद आ रही हो तो सर पहले बेस डालते थे फिर ये डालते थे, याद करिए फर्स्ट स्टेप में बेस डालते थे, फिर एल्डिहाइड सेंटर पे अटैक करते थे, और अब थर्ड स्टेप में कि तो एसाइल क्लोराइड या एनहाइड्राइड डाल दिया करते थे। अब हमने उस स्टेप को कम कर दिया है, इस वजह से बोलते हैं वन स्टेप जूलिया। मतलब अब हम इसी वाले Q वाले प्रोडक्ट से ही julia reaction को कंप्लीट करा देते हैं विदाउट इंट्रोड्यूसिंग एसाइल क्लोराइड और एनहाइड्राइड। बस ये डिफरेंस होता है। तो कुछ तो होगा, इस वाले जो बड़े बड़े साइज का ग्रुप लगा हुआ है इसका भी कुछ रोल आएगा, ये भी कुछ करेगा, पर होगी कैसे रिएक्शन? तो एटलीस्ट आप Q बना दीजिए, फिर हम Q से आगे चलेंगे। Q तक तो आपको खुद सोचना होगा। हाँ, दिनेश पाल पूछ रहे हैं स्टीरियो सेलेक्टिव क्या होता है। वेरी गुड। देखिए स्टीरियो सेलेक्टिव कैसे समझोगे आप? ई वन और ई टू दो रिएक्शंस होती हैं, इनको आप, इनसे आप बहुत आसानी से समझ सकते हैं। देखिए कैसे, जो ई टू रिएक्शन होती है, कभी आपने ई टू रिएक्शन कराई हो तो यहाँ पे आ, हमेशा एक ही प्रोडक्ट मिलता है, कि तो ई प्रोडक्ट मिलेगा या फिर Z प्रोडक्ट मिलेगा। तो मैं ऐसे लिख देता हूं, कोई भी अगर एक सबस्ट्रेट है, अगर वो ई टू रिएक्शन कराता है तो की तो ई देगा या फिर Z देगा। लेकिन अगर आप कोई ई वन एलिमिनेशन कराते हैं तो यहां पर E एंड Z दोनों प्रोडक्ट्स मिलते हैं, जिसमें से हम E वाले प्रोडक्ट को क्या बोल देते हैं, मेजर प्रोडक्ट बोल देते हैं। फिर से सुनिएगा, मैं एग्जांपल बता रहा हूं आपको। ई टू रिएक्शंस में ई तो E बनता है या फिर Z बनता है। इस और का मतलब समझिएगा, ऐसे ही नहीं लिखा हुआ हुआ। लेकिन ई वन रिएक्शन में दोनों बनते हैं, इस वजह से एंड लिखा है। जब भी ऐसे रिएक्शन में दो प्रोडक्ट्स बन सकते हो और उसमें से एक बहुत ज्यादा अमाउंट में बने, मेजर अमाउंट में बने, यानी कोई रिएक्शन किसी एक प्रोडक्ट के लिए बहुत ज्यादा सेलेक्टिव हो जाए, तो ऐसी रिएक्शंस को हम स्टीरियो सेलेक्टिव रिएक्शन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? फिर से स्टीरियो सेलेक्टिव रिएक्शन बोलते हैं, जहां पर कोई रिएक्शन किसी एक सिंगल प्रोडक्ट के लिए बहुत सेलेक्टिव हो रही है। जैसे ई और जेड में बन तो सकते हैं दोनों, लेकिन ये बहुत ज्यादा सेलेक्टिव है किसके लिए? एक ई एल्कीन के लिए, इस वजह से इसको स्टीरियो सेलेक्टिव बोलते हैं। अब आप ही बताइए, julia reaction क्या स्टीरियो सेलेक्टिव होगी या नहीं होगी? दिनेश पाल, अगर आपको समझ में आ गया तो आंसर करिए, बाकी लोग भी बता सकते हैं। क्या julia reaction स्टीरियो सेलेक्टिव है या नहीं? हम्म, प्रतिभा क्यों, वाई ऐसा क्यों बोला आपने कि नहीं है, रीजन बताइए। लीला, स्वप-, स्वप्नाली, प्रतिभा, क्या चल रहा है आपके दिमाग में? कुछ तो सोचा होगा, कोई तो लॉजिक होगा, आ, वो बताइए, फिर देखते हैं कि आप कहाँ गलत जा रहे हैं या कहाँ सही जा रहे हैं। We get only one product, either cis और ट्रांस। ऐसा किसने बोल दिया? हम तो बॉन्ड रोटेशन करके हमेशा क्या बनाते हैं, एक प्रोडक्ट बनाते हैं। तो रिएक्शन क्या हो रही है यहाँ पे, किसी एक प्रोडक्ट के लिए सेलेक्टिव हो रही है। देखिए जरा, जब हमने यहाँ से प्रोडक्ट बनाया था इस वाले क्वेश्चन में, तो रिएक्शन को किसी एक ही प्रोडक्ट के लिए सेलेक्टिविटी देख रही हमने कि ये julia reaction चूज कर लेती है कि मैं ई और जेड में किसको बनाऊंगी, ई प्रोडक्ट को ही बनाऊंगी, और जेड क्या बन रहे होंगे, बहुत ही कम अमाउंट में बन रहे होंगे। तो जहां पे ऐसा हो जाए जहां रिएक्शन किसी एक ही प्रोडक्ट के लिए टू मच सेलेक्टिविटी दिखाने लगे, तो ऐसी रिएक्शंस को हम क्या बोलेंगे, स्टीरियो सेलेक्टिव रिएक्शन बोलेंगे। स्टीरियो सेलेक्टिव, आई बात समझ में? अब ये सेलेक्टिविटी 100% पहुंच गई तो सिर्फ ई बनने लगेगा, और अगर 90-10 रही, 80-10 रही, मतलब परसेंटेज बता रहा हूं, कोई आपका मेजर 80% बन रहा है, कोई माइनर 10% बन रहा है, हो सकता है इतना ज्यादा सेलेक्टिव हो जाए कि वो सारा का सारा क्या बनाने लगे, ई बनाने लगे। समझ पा रहे हैं? इस वजह से हम बोलेंगे कि हमारी जूलिया क्या होगी, एक स्टीरियो सेलेक्टिव रिएक्शन का एग्जाम्पल होगा।
क्या स्टीरियो स्पेसिफिक होगा? नहीं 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 सर, स्टीरियो स्पेसिफिक तो नहीं हो सकता। ठीक है, तो उम्मीद करता हूं थोड़ा आइडिया आपको लगा होगा स्टीरियो सेलेक्टिव रिएक्शंस क्या होती हैं और स्टीरियो स्पेसिफिक क्या होती हैं। जब भी कोई Mechanism या कोई रिएक्शन किसी एक प्रोडक्ट के लिए सेलेक्टिविटी दिखाए तो वो स्टीरियो सेलेक्टिव हो जाती है और स्पेसिफिक थोड़ा डिफरेंट होता है। जब दो डायास्टीरियोमर्स अगर अलग-अलग प्रोडक्ट दे रहे हों तो उनको हम बोलते हैं ये स्टीरियो स्पेसिफिक होगी, अगर एक ही दे रहे हों तो नहीं, स्टीरियो स्पेसिफिक नहीं होगी। ठीक है, चलिए, हाँ फिलहाल इसमें क्यू बनाइए, फिर हम यहां से आगे डिस्कस करते हैं। देखिए बेस है सर, इस सेंटर पे एसिडिक प्रोटॉन होगा, बेस इस प्रोटॉन को क्या करेगा, ले लेगा, तो यहां क्या बनेगा, अनायन। कहां चला गया, कहां चला गया, ओ रब हो गया क्या सारा का सारा, फिर से लिखना पड़ेगा। I am sorry, I am sorry, just wait a second, मैं लिख देता हूं फिर से। इस सेंटर पे एक फाइव मेंबर्ड का रिंग बनेगा, नाइट्रोजन नाइट्रोजन, ठीक है, इधर डबल बॉन्ड और यहाँ क्या लगा था, H। इसके सामने हमने क्या डाल रखा है, base, S I M E M E M E, negative charge इस सेंटर का पड़ा प्रोटॉन ले लेगा, तो यहाँ एक अनायन बनेगा। तो मैं ऐसा करता हूँ, यहीं पे अनायन बना देता हूँ, आप समझ जाएंगे। अनायन बन गया। इसके सामने सर एक इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर डाल रखा है, पीएच और H। अनायन इधर अटैक करेगा और O नेगेटिव बन जाएगा। देखिएगा मैं क्या कर रहा हूं, इस बॉन्ड के अलोंग प्रोडक्ट बना रहा हूं, राइट। तो यहां पे क्या लगा था, अभी बाद में इसे टिल्ट भी करेंगे हम क्योंकि जरूरत पड़ेगी। इस कंप्लीट फाइव मेंबर रिंग को फाइव से दिखा दिया। यहां से इधर आते हैं सर, इधर पीएच लगा हुआ है, इस सेंटर पे क्या है, O नेगेटिव, और अभी जस्ट अटैक होने के बाद एक पीएच और लग जाएगा क्योंकि हमने यहाँ पे क्या लिया हुआ है, पीएच लिया हुआ है। ना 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 ना, कुछ तो गड़बड़ कर दिया हमने सर, एक कार्बन आपने उड़ा दिया, यस। तो ये रहा मेरे पास सी एच टू सेंटर, यहां से आगे चलेंगे, ये बनेगा O नेगेटिव और यहां क्या लगा होगा, पीएच। अब रिएक्शन कराने के लिए सर इसके आगे तो क्या देना चाहिए था, एसाइल क्लोराइड, पर वो तो दिया नहीं है ना एनहाइड्राइड दिया है। इसका मतलब अब इस रिंग का रोल स्टार्ट हो जाएगा। इस रिंग में इंट्रामोलिकुलर अटैक हो सकता है और साइक्लाइजेशन हो सकती है। ध्यान से देखिए, अगर इस बॉन्ड के अलोंग मैं चीजों को बनाऊं तो कैसा बनेगा, ये रहा सर ये वाला बॉन्ड, इधर क्या लगा हुआ है, ओ नेगेटिव लगा हुआ है, इस सेंटर पे पीएच, इस सेंटर पे भी क्या लगा हुआ है, पीएच। बस मैं थोड़ा सा रोटेट कर रहा हूं इसको। इधर सल्फर है, डबल बॉन्ड ओ, डबल बॉन्ड ओ। यहां से क्या लगा हुआ है, पूरी की पूरी फाइव मेंबर्ड की रिंग, इधर डबल बॉन्ड बना दिया, नाइट्रोजन डबल बॉन्ड, इस सेंटर पर एनएच, दिख रहा है? यस सर, सब कुछ ठीक है। अब फाइनल स्टेप में क्या होगा, अब यहां से साइक्लाइजेशन, नेगेटिव चार्ज अटैक करेगा, फिर ये मूव करेगा। अब क्या आप इसके बाद रिएक्शन को खुद ही गेस कर सकते हो, बना सकते हो? लेट सपोज एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आ गया तो क्या आप एरो ड्रॉ कर सकते हैं? चलिए मैंने हिंट दे दिया है, इससे आगे बताइए क्या हो सकता है। सर रिंग में नाइट्रोजन का प्रोटॉन, हाँ बिल्कुल प्रतिभा, नाइट्रोजन का प्रोटॉन भी बाहर चला जाएगा। हम इसको थोड़ा सा कह सकते हैं एक्सेस में यूज करेंगे, तो यहां से भी ऑफ कोर्स क्या होगा, प्रोटॉन जाएगा। अगर हमने इस सेंटर से प्रोटॉन नहीं लिया तो रिएक्शन करा पाएंगे क्या? बिल्कुल नहीं करा पाएंगे, राइट। बनाइए फटाफट, ट्राई करें। इसके बाद क्या होना चाहिए, इस नेगेटिव ने अटैक करके इसको शिफ्ट किया। अच्छा एक थोड़ा सा हिंट दे दूं तो ये वाला जो मॉलिक्यूल है ना, ये यहां से बाहर भी जाएगा। सोचिए ये कैसे बाहर जाएगा, बाहर तो जाएगा पर हाउ? ड्रॉ करें, कोशिश करें, ड्रॉ करें भाई। चलिए मैं कंप्लीट कर देता हूं आपके लिए, अगले पेज पे ले चलते हैं। ये रहा, इस सेंटर पे क्या लगा था, एक पीएच लगा था सर, इस सेंटर पे एक पीएच लगा था, यहाँ ऑक्सीजन है, इस सेंटर पे sulphur double bond O double bond O, यहां से एक फाइव मेंबर्ड की रिंग। अच्छा इसने अटैक कर रखा होगा तो प्रोडक्ट कैसा बनेगा, देखिए नाइट्रोजन सेंटर इस पे नेगेटिव, यहां पर जो नाइट्रोजन होगा उसने डबल बॉन्ड बना रखा होगा, इस नाइट्रोजन से यहां पे क्या लगा दिया, H, या फिर आप चाहें तो अनायन भी बना सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब देखिए इस सेंटर से ये नेगेटिव वापस आएगा और अब यहां से ये दोनों इलेक्ट्रॉन सल्फर पर शिफ्ट और यहां से दोनों इलेक्ट्रॉन्स इस कार्बन पर शिफ्ट। अगर हमने ऐसा किया सर तो यहां क्या बनेगा, अनायन, इस सेंटर पे पीएच और इस सेंटर पर पीएच। अच्छा ऑक्सीजन के साथ क्या लगा होगा सर, अब ऑक्सीजन के साथ आपका ये पूरा ग्रुप बड़ा सा फाइव वाला लग जाएगा।
जाने अनजाने में आपने ऑक्सीजन को एक लिविंग ग्रुप बना दिया है सर, यानी यहाँ से एक ग्रुप बाहर जाएगा जो दिखने में कैसा होगा, ऑफ कोर्स फाइव मेंबर्ड की रिंग होगी। नाइट्रोजन, यहाँ से नाइट्रोजन और नाइट्रोजन, क्या कुछ ऐसा बन रहा है इस सेंटर पे ओ नेगेटिव होगा और आपके पास यहाँ पे फिर से क्या बना होगा, एक डबल बॉन्ड। अगर यहाँ डबल बॉन्ड होगा तो इसकी पोजीशंस को करेक्ट कर देते हैं। देखिए इस सेंटर पर नाइट्रोजन, यहाँ एक डबल बॉन्ड, यहाँ एक डबल बॉन्ड, तो एक ग्रुप तो ये बन के बाहर हो जाएगा, यस सर। और इसके साथ क्या बन जाएगा, एक एल्कीन बन जाएगी। इधर क्या लगा होगा पीएच और इधर क्या लगा होगा पीएच। और ऑफ कोर्स एल्कीन कैसी बनाएँगे, ई एल्कीन बनाएँगे जो कि एक स्टेबल एल्कीन है। समझ में आया? तो देखिए बस ये वाला स्टेप जो था ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है। आपको क्रैक कौन सा स्टेप करना था, यहाँ तक तो सबने ही बना दिया होगा। अब यहाँ से यहाँ जो हो रहा है, अगर आपने पढ़ के गए हैं आप ठीक ठाक, तभी आप इस स्टेप को क्रैक कर पाएँगे, वरना ये क्वेश्चन थोड़ा मुश्किल की कैटेगरी में आता है। इनफैक्ट इस सेम क्वेश्चन को CSIR ने ऑलरेडी पूछ भी लिया है। CSIR NET के PYQs जब आप देखेंगे तो उस एग्जाम में इस क्वेश्चन को ऑलरेडी पूछा जा चुका है। तो देखिए तो देखिए तो देखिए, यहाँ से हमने एक प्रोडक्ट एल्कीन ई बनाई। अच्छा, एक मॉलिक्यूल और बाहर जा रहा होगा, SO2 gas भी बाहर जा रही होगी, ये लिविंग ग्रुप बन के बाहर हो गया होगा और यहाँ पे क्या लगा होगा, एक एल्कीन बनी होगी। Is it fine? इसको क्या बोलते हैं, वन स्टेप julia reaction बोलते हैं। तो ये थोड़ी बहुत इस कहानी हमने किसके बारे में करी, जूलिया के बारे में। अब आप क्या करिए, जूलिया के रिएक्शंस को ढूंढिए, PYQs निकालिए और जूलिया रिएक्शन सॉल्व करिए। मतलब उससे रिलेटेड क्वेश्चंस को आप कर सकते हैं। आपको ठीक ठाक बेसिक्स जूलिया के बारे में पता लग गए हैं, ठीक है। नाइट्रो सर रिंग में का नाइट्रोजन का प्रोटॉन मोस्ट, हाँ चलिए तो बता दिया आपको, यस बिल्कुल होगा। आप वहां पे भी क्या बना सकते हैं, अनायन। तो लास्ट वाले स्टेप में क्या बना होगा, एक नेगेटिव चार्ज बना होगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो चलिए दैट्स इट फॉर टुडे। ये हमने थोड़ा बहुत डिस्कस किया किसके बारे में, julia reaction के बारे में। अभी इसका एक हिस्सा यानी एक पिक्चर इसकी अभी बाकी है, जो क्या होती है, पीटरसन रिएक्शन। तो अब पीटरसन की चर्चा हम करेंगे नेक्स्ट वाले लेक्चर में। का होल वीडियो मिलेगा, संकेत मिलेगा, क्यों नहीं मिलेगा, सब कुछ मिलेगा। Last please explain, last please explain, last वाला कौन सा, ये स्टेप, ये इधर, इधर या इधर, किधर?
रानी किधर? देखिए सिंपल था, नेगेटिव यहाँ मूव किया, ये इधर और ये यहाँ से क्या हो गया बाहर। अब इस फाई की जगह आप क्या बना सकते हो, इस पूरी रिंग को बना सकते हो, बार बार बनाना ना पड़े इस वजह से मैंने फाई बना दिया सिंपल। अब नेगेटिव इधर आएगा और इस ग्रुप को बाहर कर दोगे आप तो ये ग्रुप यहाँ से एलिमिनेट हो जाएगा। बीच में अभी जस्ट आपने क्या एलिमिनेट किया देखिए यहाँ से एक SO2 मॉलिक्यूल भी बाहर जा रहा है, अभी जस्ट आपने एलिमिनेट किया, तो इस SO2 को कहाँ बना दिया इधर, और एक एल्कीन तो बनेगी ही जो ये रही सर। ठीक है रानी सर, रिएजेंट्स भी कवर करा दीजिए। बिल्कुल बीच में हम रिएजेंट्स भी ले आएंगे। Thank you so much everyone, इतना सपोर्ट और प्यार के लिए। सेशन को लाइक ज़रूर करिएगा, अगर आपको कंटेंट पसंद आ रहा है तो video को शेयर भी ज़रूर करिएगा। कल मिलते हैं आपसे फिर से शाम को छः बजे और इसका दूसरा हिस्सा यानी पीटरसन रिएक्शन को डिस्कस करेंगे, क्या-क्या बातें हम पीटरसन में सीख सकते हैं उसको डिस्कस करेंगे। ठीक है, thank you so much everyone and bye, take care, good night and happy learning.